गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम शूट apical meristem की ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड न्यूमैन कंसेप्ट के बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे। न्यूमैन ने स्तंभ शीर्ष के संगठन के संबंध में एक सर्वथा नवीन सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उन्होंने बताया कि विभिन्न पादप समुदायों में पाए जाने वाले शीर्षस्थ विभज्योतक को किसी एक ही प्रकार के सिद्धांत द्वारा स्पष्ट नहीं किया जा सकता है। उसने प्ररोह शीर्ष में पाई जाने वाली आरंभिक कोशिकाओं या इनिशियल सेल्स के लिए सतत विभज्योतकी अवशेष टर्म का प्रयोग किया और बताया कि विभिन्न पादप समुदायों में तीन प्रकार के संगठन प्ररोह शीर्ष में पाए जाते हैं। Number one monoplex type, number two simplex type और number three duplex type. Monoplex type का प्ररोह शीर्ष संगठन फर्न्स में पाया जाता है। सिम्प्लेक्स टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन जिम्नोस्पर्म में पाया जाता है और डुप्लेक्स टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे मोनोप्लेक्स टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन। आप डायग्राम में देख सकते हो, ए वाला डायग्राम है वो मोनोप्लेक्स टाइप के प्ररोह शीर्ष संगठन का है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस प्रकार का स्तंभ शीर्ष फर्न्स में पाया जाता है। यहाँ विभज्योतकी कोशिकाएं एक परत के रूप में विन्यासित रहती है। यहाँ देखो विभज्योतकी कोशिकाएं हैं वो केवल एकल परत के रूप में पाई जाती है और ये कोशिकाएं भीतर की ओर उन्मुख होती है। ये जो सेल्स है वो एक परत के रूप में पाई जाएगी, एक स्तर के रूप में पाई जाएगी और ये भीतर की ओर उन्मुख या भीतर की ओर पॉइंटेड होती है और ये कोशिकाएं सदैव एक ही तल में विभाजन करती है और विभाजन करके फर्न्स के प्ररोह की लंबाई में वृद्धि करती है। दूसरा प्ररोह शीर्ष संगठन का प्रकार है सिम्प्लेक्स टाइप या सिम्प्लेक्स प्रकार का प्ररोह शीर्ष संगठन। जैसा कि आप सभी जानते हो इस प्रकार का प्ररोह शीर्ष संगठन जिम्नोस्पर्म में पाया जाता है। इस प्रकार के संगठन में कोशिकाएं एक या एक से अधिक स्तरों में विन्यासित रहती है। जैसे कि अपन ने देखा मोनोप्लेक्स टाइप का जो संगठन है उसमें कोशिकाएं केवल एक परत के रूप में पाई जाती है, जबकि सिम्प्लेक्स टाइप का जो संगठन है उसमें कोशिकाएं एक या एक से अधिक परतों में व्यवस्थित रहती है और ये कोशिकाएं अपनतिक और परिणतिक रूप से विभाजित होती है, यानी एंटीक्लिनल डिवीजन भी होता है इनमें और पेरिक्लिनल डिवीजन भी होता है।
यहाँ बी वाला जो डायग्राम है उसमें देख सकते हो सिंप्लेक्स टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन। तीसरा टाइप है डुप्लेक्स टाइप। सी में जो डायग्राम है वो है डुप्लेक्स टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन। तो इस प्रकार का संगठन एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। इसमें कोशिकाएं दो या दो से अधिक स्तरों में विन्यासित रहती है। कोशिकाएं जो है वो दो या दो से अधिक स्तरों में विन्यासित रहती है। जैसा कि अपन ने देखा मोनोप्लेक्स टाइप का जो संगठन है उसमें विभज्योतकीय कोशिकाएं केवल एक परत के रूप में पाई जाती है। सिम्प्लेक्स टाइप के संगठन में विभज्योतकीय कोशिकाएं एक या एक से अधिक परतों में व्यवस्थित रहती है। और डुप्लेक्स टाइप का जो संगठन है उसमें विभज्योतकीय कोशिकाएं या तो दो या फिर दो से अधिक परतों में विन्यासित रहती है। यहाँ विभज्योतकीय कोशिकाओं की सबसे बाहर वाली परत को सतही स्तर या सुपरफिशियल लेयर कहा जाता है और सुपरफिशियल लेयर की जो कोशिकाएं हैं वो केवल अपनतिक रूप से विभाजित होती है, जबकि आंतरिक परतों में जो कोशिकाएं हैं वो सभी तलों में विभाजन करती है। एक बार मैं इसको फिर से रिपीट कर देती हूँ। न्यूमैन ने बताया कि विभिन्न पादप समुदायों में पाए जाने वाले प्ररोह शीर्ष संगठन को केवल एक सिद्धांत से नहीं समझाया जा सकता। उन्होंने बताया कि विभिन्न पादप समूहों में विभिन्न पादप समूहों के जो प्ररोह शीर्ष पाए जाते हैं उनमें तीन प्रकार के संगठन पाए जाते हैं। नंबर वन, मोनोप्लेक्स टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन। इन्होंने बताया कि जो निम्न वर्गीय पादप जैसे फर्न्स है, फर्न जो टेरिडोफाइट पादप है, उनमें मोनोप्लेक्स प्रकार का प्ररोह शीर्ष संगठन पाया जाता है। इसमें विभज्योतकीय कोशिकाएं हैं केवल एक परत के रूप में विन्यासित रहती है या व्यवस्थित रहती है। ये कोशिकाएं भीतर की ओर उन्मुख होती है या भीतर की ओर पॉइंटेड होती है और इन कोशिकाओं में केवल एक तल में ही विभाजन होता है या फिर ये कोशिकाएं केवल एक ही तल में विभाजित होती है और विभाजन के द्वारा ये फर्न के प्ररोह की लंबाई में वृद्धि करती है। दूसरे टाइप का संगठन है सिम्प्लेक्स प्रकार का या सिम्प्लेक्स टाइप का संगठन। इस प्रकार का प्ररोह शीर्ष संगठन जिम्नोस्पर्म में पाया जाता है। यहाँ कोशिकाएं एक या एक से अधिक परतों में विन्यासित रहती है और ये कोशिकाएं अपनतिक और परिणतिक रूप से विभाजन करती है। तीसरे टाइप का प्ररोह शीर्ष संगठन है डुप्लेक्स टाइप का। इस प्रकार का प्ररोह शीर्ष संगठन एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। यहाँ कोशिकाएं दो या दो से अधिक परतों में व्यवस्थित रहती है इनकी, इनमें जो बाहर वाली परत है वो सतही स्तर या सुपरफिशियल लेयर कहलाती है और बाहर वाली परत में स्थित कोशिकाएँ केवल अपनतिक रूप से या एंटीक्लिनल रूप से डिवाइड होती है, जबकि आंतरिक परतों में स्थित कोशिकाएँ सभी तलों में विभाजित होती है। इस प्रकार हमने प्ररोह शीर्ष संगठन से संबंधित सात विचारधाराएँ या सात थ्योरीज के बारे में अपन ने पढ़ा। सबसे पहले हमने देखा एपिकल सेल थ्योरी, इसके बाद में हिस्टोजन थ्योरी, तीसरा हमने देखा ट्यूनिका कार्पस थ्योरी, चौथा हिस्टोजेनिक लेयर थ्योरी और पांचवा देखा हमने मेंटल कोर थ्योरी, छठवां हमने देखा फ्रेंच स्कूल थ्योरी और लास्ट का हमने देखा न्यूमैन कंसेप्ट या न्यूमैन का सिद्धांत। तो इन सभी विचारधाराओं के अध्ययन के बाद में ऐसा प्रतीत होता है कि प्ररोह शीर्ष को, प्ररोह शीर्ष संगठन को समझाने में इनमें से कोई भी एक विचारधारा पूरी तरह से खरी नहीं उतरती है, लेकिन फिर भी जो ट्यूनिका कार्पस सिद्धांत है वो इन सभी विचारधाराओं में सबसे अधिक सुग्राह्य या सबसे अधिक जिसके ऊपर विश्वसनीय अपन कह सकते हैं कंसेप्ट माना जाता है। Thank you.